नमस्कार, दूरदर्शन के विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। JANADESH UTTARAKHAND में आज हम बातचीत करेंगे पलायन को लेकर। पलायन एक बड़ा मुद्दा है, यहाँ पर चुनावी मुद्दा है। इस मुद्दे पर अलग-अलग पार्टियों की क्या राय है, क्या कहना है, क्या योजनाएं इनकी हैं, क्या किया, ये सब सारी बातों मुद्दों पर चर्चा होगी। आ, मैं लेकिन इस चर्चा को शुरू करने से पहले मैं एक आग्रह करूंगा कि आप भी जो भी मतदाता हैं उत्तराखण्ड में, चौदह फरवरी को लोकतंत्र का महापर्व है, मतदान दिवस है। उस दिन आप मतदान करने अपने घरों से निकलें और मतदान केंद्र पर जाकर मतदान करें। यह लोकतंत्र की मजबूती के लिए ज़रूरी है। मेरे साथ हैं सुरेन्द्र सिंह सजवान जी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी से आते हैं, और उसके बाद हमारे दूसरे साथी हैं डॉक्टर देवेंद्र भसीन जी, आप भारतीय जनता पार्टी से हैं, प्रोफेसर हैं, एकेडमिशियन भी हैं। और कुंवर पाल सिंह सैनी जी हैं, बहुजन समाज पार्टी से हैं, जोनल कोऑर्डिनेटर हैं। समर भण्डारी जी हैं, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से हैं, और विचारक भी हैं, विश्लेषक भी हैं। और प्रेम बहुखण्डी जी हैं। प्रेम बहुखण्डी जी कांग्रेस से आते हैं, आपका भी एक पत्रकारिता में भी अनुभव रहा है बहुखण्डी जी का, और इनका भी एक विश्लेषण है अलग अलग मुद्दों को लेकर के, कांग्रेस पार्टी से आते हैं। शुरुआत करते हैं सजवान जी से। सजवान जी, पहला तो ये कि देखिए चौदह तारीख को मतदान है, कुछ स्थानों पर मतदान कम होता है, लोग मतदान के प्रति उपेक्षा को लेकर बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं होते। निर्वाचन आयोग बराबर कोशिश कर रहा है कि अधिक से अधिक मतदान हो, कई तरह की सुविधाएं दे रहा है कोरोना काल में, कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए। तो आप क्या कहेंगे इस पर?
हम क्या देख रहे हैं कि पिछले समय से निर्वाचन आयोग ने अधिक से अधिक मतदान करने के लिए बहुत सारी गतिविधियां की हैं। उन्होंने बी एल ओज का अपॉइंट किए वोटर बनाने के लिए, घर घर जाकर वोटर लिस्ट तैयार करने, वोटर बनाने और प्रोपेगेंडा करने, और हम ये मानते हैं कि प्रचार जागरूक किया जाए ये करने, और हमें मानते हैं कि निरंतर वोट कास्टिंग पर जो जो मतदाता मतदान हो रहा है उस पर वो गिरावट नहीं बल्कि उसका मतदान का प्रतिशत बढ़ रहा है और लोगों के अंदर वोट डालने की प्रवृत्ति में वृद्धि हुई है।
प्रोपेगेंडा का प्रचार किया जाए, जागरूक किया जाए लोगों को। हाँ, आप क्या अपील करेंगे?
हम हम तो ये अपील करेंगे कि लोग डालें। उसमें तो ये भी ये ऑप्शन आ गया है कि यदि आपने वोट नहीं डालना है तो आप एन ओ एक उसमें नोटा है, उस नोटा को भी यूज करें।
नोटा।
वो नोटा भी मतदान का अधिकार का हिस्सा है।
चलिए, ये तो वही मतदान की बात, आपने अपील की लोग अधिक से अधिक मतदान करें और बढ़ चढ़ कर मतदान में हिस्सा लें। आपके अपने अपने संगठन, अपने पार्टी कार्यकर्ताओं से भी अभी आप आग्रह करेंगे, आप वो लोग भी लगेंगे कि अधिक से अधिक मतदान हो। मुद्दा ये है कि जो पलायन का एक मुद्दा चुनाव में मुद्दा बन गया है कि सब पलायन हो रहा है, पलायन हो रहा है, इस पर क्या पार्ट, आपकी पार्टी को कहना है?
जहाँ तक पलायन का शब्द है, पलायन पलायन बहुत पहले से हुआ है, ब्रेन ड्रेनिंग हुई है, देश विदेश में हुई है, सभी जगह हुई है।
मैंने जैसे पहले भी कहा कि क्षेत्रीय स्तर पर जो उत्तराखंड है, उत्तराखंड की स्थापना इस बात पर हुई थी कि यहाँ पर पलायन इसलिए होता है कि यहाँ पर मूलभूत समस्याएं का कोई समाधान नहीं है। उत्तराखंड के संघर्ष में यही प्रमुख मुद्दा रहा। और राज्य गठन पर जब राज्य पुनर्गठन आयोग वो बना, विधेयक बना, उस पर भी बहुत सारे सवाल उठाए गए उसके बिंदुओं पर, जहाँ के जल, जंगल और जमीन के सवाल पर, लेकिन सरकार ने ध्यान नहीं दिया। हमारे आंदोलनकारी भाई भी यही रट लगे रहे, आज दो अभी दो, उत्तराखंड राज्य दो। आज भी उत्तर, उत्तर प्रदेश की परिसंपत्तियों पर उत्तराखंड पर उनका अधिकार है।
चलिए ये अलग विषय है, पलायन पर हम लोग बातचीत कर रहे थे।
हाँ।
डॉक्टर भसीन, पलायन एक चुनावी मुद्दा बना हुआ है, एक दोबारा लेंगे आपको।
नहीं सर, एक मिनट, एक मिनट।
चुनावी मुद्दा है, हर पार्टियां अपना विचार व्यक्त कर रही हैं, आरोप प्रत्यारोप का दौर है, दावे प्रतिदावे हैं। आपकी पार्टी की ओर से क्या कहेंगे आप?
देखिए, पलायन अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, लेकिन पलायन दो प्रकार का है। एक सकारात्मक है और एक विवशता में किया हुआ पलायन है। जो सकारात्मक पलायन है कि लोग अपने उन्नति के लिए, अपनी प्रगति के लिए अगर क्षेत्र से जाते हैं तो हम देखते हैं कि लोग नौकरी के लिए भी जहाँ अच्छे स्थान मिलते हैं वहाँ जाते हैं। लेकिन उत्तराखंड के विशेष संदर्भ में अगर हम बात करें तो पलायन जो है वो कई प्रकार की समस्याओं के कारण हुआ। हमारी इस पार्टी के द्वारा जो पूरा इसका विश्लेषण किया गया तो हमने तीन सेक्टर जो है विशेष तौर पर चिन्हित किए हैं जिनके कारण पलायन होता है। उसमें रोज़गार विषय है, उसमें शिक्षा का विषय है, उसमें स्वास्थ्य का है और एक जीवन का जो एक दुभर है यहाँ पर स्थितियाँ वो है। तो उनके समाधान को ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार ने पलायन आयोग का गठन किया। उन्होंने पूरे प्रदेश में जाकर के आंकड़े इकट्ठे किए और अपनी एक संस्तुति भी जो है उन्होंने सरकार को दी है। और अगर हम पूरे सरकार के पाँच साल के काम को देखें तो हमने इन सभी क्षेत्रों में काम किया। जहाँ पर कभी रेल जाने का लोग सपना नहीं देख सकते थे, हम ऋषिकेश कर्णप्रयाग की रेल लाइन पे हम काम कर रहे हैं। ऑल वेदर रोड हो चाहे भारत माता परियोजना हो, भारतमाला परियोजना, उसके तहत और अन्य कई योजनाएं, सड़कें लगातार बन रही हैं। और रोज़गार की दृष्टि से भी अगर हम देखें तो पाँच वर्षों में करीब आठ लाख रोजगार हमने दिए और चौबीस हज़ार जो सरकारी खाली पद थे उनमें मुख्यमंत्री श्री धामी जी के आदेश पर इस समय कार्रवाई हो रही है। साथ ही जीवन की जो हमारी दोहरता है, गैस की जो जंगल में जाके महिलाएं काटती थीं जंगल, उसको दूर करने के लिए हमने जो उज्ज्वला योजना चलाई, फ्री गैस सिलेंडर दिए। इसी प्रकार से हमने एक रुपये कनेक्शन, एक रुपये में नल आपके घर पर उसका कनेक्शन मिलेगा, ये योजना हमारी चल रही है। और एक स्वास्थ्य के बारे में अगर मैं बात करूं तो एक क्रांतिकारी कार्य भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की और प्रदेश की सरकार ने किया। माननीय मोदी जी की जो आयुष्मान भारत योजना है उसके अंतर्गत पाँच लाख रुपए से का जो कवरेज है पूरे परिवार के लिए, बीपीएल परिवारों के लिए, उससे उत्तराखंड में लाखों लोग लाभान्वित हुए। और इसके अलावा जो भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकार है उसने अटल आयुष्मान योजना के तहत राज्य के सभी परिवारों के लिए प्रतिवर्ष पाँच लाख का जो मेडिकल कवरेज है वो प्रदान किया है। और आपको सुनकर के अच्छा लगेगा कि करीब चौवालीस लाख लोगों ने अपने कार्ड बनवाए हैं और कई लाख लोगों को उसका लाभ मिला है। तो
डॉक्टर साहब, आज तो कई सारी बातें बताई, इस पर फिर आगे बात चर्चा करते रहेंगे। बहुजन समाज पार्टी से हमारे साथ हैं कुंवर पाल सिंह सैनी जी। सैनी जी, पलायन को लेकर आपकी पार्टी का क्या दृष्टिकोण है, क्या नज़रिया है?
देखिए, उत्तराखंड के अंदर आज तक या तो भारतीय भारतीय जनता पार्टी ने शासन किया है या कांग्रेस पार्टी ने शासन किया है। आज तक कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी को ही पलायन के बारे में उन्हें कुछ सुविधाएं देनी चाहिए थी, यहाँ पर उद्योग लगाने चाहिए थे तो यहाँ की जनता पलायन ना करती। यहाँ पर कॉलेज खोल देने चाहिए थे, यूनिवर्सिटी खुलनी चाहिए थी, शैक्षिक योग्यताएं बढ़नी चाहिए थी। तो अगर यहाँ पर कोई उद्योग खुलते तो यहाँ के लोग बाग अपने रोज़गार के लिए बाहर ना जाते। तो कुछ रोज़गार यहाँ पर नहीं है, उसके कारण भी लोग यहाँ पर पलायन कर रहे हैं।
तो मतलब आपका मोटे तौर पर मानना है कि उद्योग और शिक्षा इस पर इस पर काम किया जाना चाहिए ताकि पलायन रोका जा सके। समर भाई, पलायन को लेकर के आपका क्या कहना है?
मेरा और मेरी पार्टी का ये स्पष्ट मत है कि जिस प्रदेश में प्राकृतिक संसाधनों की जितनी बड़ी लूट होगी, पलायन उतना ही बड़ा होगा। इसके उदाहरण हैं, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, उड़ीसा है, उत्तराखंड जो नया राज्य बना है उसमें भी जो भी रिसोर्सेज हैं उनका उपयोग जनता के हित में किया जाएगा या उस लूट को इस रूप में तब्दील किया जा रहा है सरकारों द्वारा और भारतीय जनता पार्टी द्वारा कि उन प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग जो बड़ी कंपनियां हैं, कॉरपोरेट सेक्टर है, वो अपना मुनाफा कमाने के लिए करें। और इसीलिए टकराव का एक बड़ा कारण इस प्रदेश के अंदर प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग का सवाल है। मेरा ये कहना है कि अगर इन संसाधनों का उपयोग बेहतर तरीके से किया जाता, जनता के हित में किया जाता, तो जो पलायन एक बड़े संकट के तौर पर इस प्रदेश में लगातार एक बड़े सवाल के तौर पर खड़ा हुआ है, शायद उसको न्यूनतम किया जा सकता था। लेकिन सरकारें लापरवाह हैं, बेपरवाह हैं, उनका प्राथमिकता कहीं और है। और चारधाम सड़क बनाना, बड़े पैमाने पर कंस्ट्रक्शन बिल्डर्स को फायदा पहुंचाना और उसको केंद्रित करना मैदानी जिलों में, ये प्राथमिकता इन सरकारों की रह गई है। और जो सीमांत पर्वतीय जिले हैं जिनके लिए राज्य का संघर्ष ऐतिहासिक लड़ा गया, उनको अनदेखा किया जा रहा है और वहाँ संकट लगातार, चाहे शिक्षा का हो, स्वास्थ्य का हो, तमाम दूसरे सवाल हैं, वो ज्यों के त्यों बने हुए हैं और प्रदेश की जनता अपने को छला हुआ महसूस कर रही है।
ठीक है समर भाई, आपका कहना है कि चार धाम में विकास हो रहा है, ये भी कारण है, लेकिन ऐसा नहीं, मैं तो मतलब हमारा ख्याल है सभी का मानना होगा कि विकास सतत प्रक्रिया है, चाहे कहीं भी हो, उससे लोगों को रोज़गार ही मिलता है। मेरा अपना मानना है, सबका ही मानना ये मेरा ख्याल यही होगा कि विकास ज़रूरी है रोज़गार के लिए। समर जी, आप तो सरकार में रहे नहीं, लेकिन एक सामाजिक आंदोलन से जुड़े रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे इन आरोप प्रत्यारोप, क्या टिप्पणी देंगे आप, क्या टिप्पणी आपकी?
देखिए, चाहे जितने बड़े बड़े दावे करें ये, लेकिन जो ज़मीनी हकीकत है वो उसके खिलाफ जाती है। आज भी 21 सालों से ये अदला बदली करके सरकार बनाते रहे, लेकिन जो सीमांत पर्वतीय जिले हैं, ना वहाँ शिक्षा है, ना स्वास्थ्य है, ना बुनियादी सुविधाएं हैं। मेरा ये कहना है, जो विकास का मॉडल, जो डेवलपमेंट जिस तरीके का आप बता रहे हैं, वो विनाश के तौर पर दिखाई दे रहा है। त्रासदियाँ हो रही हैं, 2013 की केदारनाथ त्रासदी, तमाम चमोली से लेकर उत्तरकाशी तक जिस तरीके की और पिथौरागढ़ तक त्रासदी रही है, वो इसी डेवलपमेंट मॉडल का परिणाम है। हमारा कहना है कि अगर भौगोलिक विशिष्टता और स्थानीय ज़रूरत के हिसाब से नीतियों का निर्माण नहीं करोगे और पहाड़ में उसी विकास को थोपोगे जो मैदानी तौर तरीका है, पहाड़ के विकास का आधार वो नहीं हो सकता जो मैदानी जिलों का होता है। उसके लिए आपको सही तरीके से स्थानीय प्रकृति और उसके नेचर को समझकर डेवलपमेंट का मॉडल खड़ा करना चाहिए, जो आप नहीं कर रहे हैं।
ठीक है, आपका कहना स्थानीय ज़रूरतों के आधार पर होना चाहिए। हालांकि इन्होंने बताया भी, कुछ योजनाओं के नाम भी गिनाए इन्होंने, डॉक्टर साहब ने भारतीय जनता पार्टी की ओर से। बहुखंडी जी,
मैं भंडारी जी की बात पे एक जोड़ना चाहता हूँ, जो आपने कहा मैं आपकी बात से सहमत हूँ। जो सड़क है सर पूरी दुनिया के अंदर, और हिंदू ये जो खासकर हमारा हिमालय का जो क्षेत्र है सर, हमारा कमज़ोर हिमालय सारी दुनिया जानती है। DLPS double lane pavement, two way pavement जो है वन मीटर के जो पेव साइड जो होते हैं, ये मैदानी क्षेत्रों का वो है मॉडल है। पहाड़ के अंदर पाँच मीटर सड़क प्लस दोनों तरफ एक एक मीटर की सड़क की बात हो रही है। जब ये सड़क बन रही थी, इसका नाम ओरिजिनली जो इसका नाम है वो चार धाम चौड़ी सड़क चौड़ीकरण योजना है, परियोजना है, जिसको हरीश रावत जी ने ही माननीय प्रधानमंत्री को दिखाया था। उन्होंने फिर बाद में चुनाव के दौरान में इसका अलग दिया, मैं उस पर टिप्पणी नहीं करता हूँ, थियोरेटिकल बात करना चाहता हूँ। डबल लेन की हमको जरूरत नहीं थी, हमको साढ़े पाँच मीटर की जरूरत थी। हमको जितना पैसा बारह हज़ार करोड़ रुपया उस पैसे उसमें खर्च हुआ है। उस योजना में देखिए बेईमानी जो हम कहते हैं सरकार की जो बेईमानी करती है ना कि जिसको आप कोतवाल बना के बिठा रहे वही चोरी कर रहा है। उन्होंने पर्यावरण आंदोलन, पर्यावरण के जितने कानून हैं उनको बाईपास करने के लिए क्या किया है कि ये जो पूरी आठ सौ eight eighty nine metre kilometre की जो सड़क है उसको बासठ बासठ या उसमें प्रोजेक्ट में डाल दिया। क्यों? ताकि 100 मीटर से जैसी ऊपर बढ़ेगी सड़क की जो लंबाई हो जाती है, किसी भी परियोजना की लंबाई हो जाती है, तो इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट करना पड़ता है। ई आई ए से बचने के लिए इन्होंने उसको बासठ प्रोजेक्ट परियोजनाओं में कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद जब साढ़े आठ सब बारह मीटर वाली सड़क को दस प्लस दो मीटर की सड़क की विरोध हुआ और सुप्रीम कोर्ट में मामला गया है, तो ये सेना को बीच में ले आए कि नहीं जी वो सेना की जरूरतों के लिए। तो ये तय करने की जरूरत है।
नहीं तो क्या सेना को भी की ज़रूरत के लाना गलत था?
नहीं नहीं, बिल्कुल गलत था, क्योंकि सेना के सेनाध्यक्ष ने बिपिन, डॉक्टर जनरल बिपिन रावत ने खुद कहा कि हमारे को तो सात मीटर सड़क चाहिए। उनका वीडियो खूब चल रहा है कि सात मीटर में हमारा काम हो जाएगा। हमारी कारगिल में जो सड़क जा रही है, जो हमारी लेह लद्दाख सड़क जा रही है, सब सात मीटर की सड़कें हैं। यहाँ पर ये बारह मीटर सड़क बनाना सिर्फ इसलिए कि कुछ ठेकेदारों को मदद करनी है। बीआरओ को काम नहीं दिया गया, वो कुछ निजी ठेकेदार हैं जिनको काम दिया गया, वो एक खास प्रदेश के ठेकेदार हैं, वो एक खास व्यक्ति के ठेकेदार हैं।
चलिए, आपका ये कहना है कि सड़क ज़्यादा चौड़ी हो गई है, वो प्रॉब्लम कर रही है प्राकृतिक दृष्टि से। सैनी साहब, आप तो बहुजन समाज पार्टी से आते हैं, आपके विकास को लेकर भी काफ़ी कुछ काम होता है, आपकी पार्टी का एक नया एंगल होता है, एक नया दृष्टिकोण होता है। आप क्या कहेंगे इन दोनों की बातों पर?
ऐसा है, देवभूमि उत्तराखण्ड में सभी लगभग विधानसभा में हमारे प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं बड़ी मजबूती के साथ। और जब बहुजन समाज पार्टी को मौका मिलेगा विधानसभा में पहुँचने, हमारे इस बार हमें लग रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा विधायक हमारे बहुजन समाज पार्टी के वो विधानसभा में पहुँचेंगे। तो ये जो मुद्दे हम लोग सुन रहे हैं, बी जे पी के जो प्रवक्ता यहाँ पर बैठे हैं और कांग्रेस के जो बैठे हैं, हम सुन रहे हैं इनकी बातों को। वास्तव में यहाँ पर जो मूलभूत समस्याएं हैं यहाँ की जनता की, उन पर नहीं ध्यान दिया जा रहा है। यहाँ पर अगर छोटे छोटे उद्योग लगाए जाते, जगह जगह यूनिवर्सिटियाँ खोली जाती, छात्राओं के लिए, छात्रों के लिए कॉलेज खोले जाते, अनेकों इतनी समस्याएं हैं। और जो प्लान की अभी आपने बात की है, तो प्लान तो लोग कर ही रहे हैं। जो प्लान लोग वो कर रहे हैं जिनके बच्चे शिक्षित होकर बाहर नौकरी कर रहे हैं, वो तो कोई बात नहीं। जो कुछ लोग यहाँ से प्लान कर रहे हैं वो यहाँ की समस्या को देखकर कर रहे हैं। ना वहाँ पर उनकी कोई खाने पीने की व्यवस्था है, ना कोई छोटे मोटे उनके उद्योग हैं, ना
सैनी जी, आपने सही कहा कि मतलब आपका मानना है कि यहाँ समस्याएं हैं और पलायन भी हो रहा है, लेकिन सवाल ये है अब कि एक तो कितनी सीटों पर बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ रही है, मैं जानना चाहूँगा। दूसरी, आपके चुनावी मुद्दे क्या हैं, किन मुद्दों पर आप जनता के बीच जा रहे हैं, ये दो चीज़ें मैं जानना चाहूँगा आपसे।
ऐसा है। उत्तराखण्ड के अंदर लगभग सभी सीटों पर हमारे प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं और बड़ी मजबूती के साथ लड़ रहे हैं।
मुद्दे क्या हैं, किन किन मुद्दों पर?
हमारे मुद्दे हैं, विकास का मुद्दे है, शिक्षा का मुद्दे है, और जो जनता में एक रोज़गार की बड़ी समस्या है वो बहुत भारी मुद्दे हैं। लोग बाग यहाँ रोज़गार की वजह से दूसरे प्रदेशों में जा रहे हैं मजबूर होकर, जब यहाँ पर उन्हें रोज़गार नहीं मिल रहा है तो बड़ी समस्या है यहाँ पर रोज़गार की।
सजवान जी, जैसा अभी हमारे के बता रहे थे साथी सैनी जी कि इनकी पार्टी का मुद्दा जो है रोज़गार है, शिक्षा है, आप क्या कहेंगे?
हमारे पार्टी अकेले नहीं बल्कि हमारा यहाँ पर वामपंथी मोर्चा चुनाव लड़ रहा है, लेफ्ट पार्टीज, और हम सत्तर की सत्तर सीटों पर लड़ सकते थे, लेकिन हम चुनिंदा सीटों पर दस सीटों पर लड़ रहे हैं ताकि हमारे अधिक से अधिक विधायक वहाँ पहुँचे।
हम्म
और अब तक जो भाजपा और कांग्रेस की सरकारों ने इस प्रदेश को लूटा है, बिल्कुल खोखला कर कर दिया है, इनकी लूट को जग जाहिर करें जनता के बीच। जहाँ तक आपका पलायन का प्रश्न है, पलायन आयोग बना, पलायन आयोग की रिपोर्ट क्यों सार्वजनिक नहीं की गई? और चौड़ीकरण के नाम पर आज भी चाहे न हो बरसात, सड़कें आए दिन गिरती रहती है। इसी चौड़ीकरण से जुड़ा हुआ है श्राइन बोर्ड भी, जो श्राइन बोर्ड बना, और श्राइन बोर्ड हम, हम श्राइन बोर्ड के विरोधी नहीं है, लेकिन श्राइन बोर्ड पंडा पुरोहित जो लोकल लोग हैं वो एक डेमोक्रेटिक पार्टीज के लोगों को उसके आधार पर एक उसका डेमोक्रेटिक बोर्ड बनना चाहिए था वो, बल्कि वो चुनिंदा अफसरों का बोर्ड बन गया।
ठीक है, वो देवस्थानम बोर्ड था, शब्दों में कुछ भ्रम हो गया होगा, देवस्थानम बोर्ड बनाया था। बहरहाल समर जी, जैसा आपने कहा कि दस सीटों पर आपका वाम मोर्चा लड़ रहा है चुनाव, आप भी हैं, आप भी सब मिल के लड़ रहे हैं दस सीटों प्रदेश के सत्तर सीटों में दस सीटों पे, तो आप लोग के मुद्दे क्या है कि एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं, किन मुद्दों पर लड़ रहे हैं आप?
जी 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 जी।
क्या भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस के आरोप की कमियों को उजागर करके मैदान में है, या कुछ आपके वायदे भी हैं कि हम अगर अब सत्ता की भागीदारी मेरी होती किसी भी रूप में तो अब क्या करेंगे?
अगर इस प्रदेश के अंदर संकट है, चाहे शिक्षा का संकट हो, स्वास्थ्य का संकट हो, सो कॉल्ड डेवलपमेंट का संकट हो, तो अगर कल्प्रिट हैं, अपराधी हैं, तो यही दो पार्टियां हैं। तो हम लोग तो संघर्ष की पार्टी हैं, हम उन बुनियादी सवालों पर केंद्रित करना चाहते हैं चुनाव, जिससे, जिस संकट से जनता जूझ रही है। इसलिए हमारा प्रमुख जो संघर्ष का वो है, एजेंडा है, जो जनता का एजेंडा है, बेरोजगारी उसमें शामिल है, उसमें गांव के स्तर पर, स्थानीय स्तर पर रोजगार मिले, डेवलपमेंट हो, सस्टेनेबल कृषि हो, वहाँ की उद्योग ऐसे लगे जो स्थानीय ज़रूरत को पूरा करते हों, परिवेश के अनुसार हो। तो इन्हीं छोटे-छोटे सवालों को लेकर हम जनता के बीच में जा रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जिनकी ओर आप बार-बार जाते हैं, जिनको आप अपना मत एवं समर्थन देकर सत्ता पर बैठाते हैं, वो सत्ता पर बैठने के बाद आप ही के खिलाफ नीतियों का निर्माण करते हैं और ये दोनों पार्टियां जनता की नज़र में अब संदिग्ध हैं। लेकिन विभाजित विकल्प होने की वजह से अगर विपक्ष विभाजित रहेगा तो विकल्प का निर्माण नहीं कर सकता है। हम केवल ये चाहते हैं कि जो वामपंथी लोग हैं, जो नैसर्गिक रूप से वंचितों के साथ खड़े होते हैं, उनका प्रतिनिधि अगर एक दो जीत के जाता है विधानसभा के अंदर, तो इन बुनियादी सवालों पर विधानसभा के अंदर पुरजोर तरीके से, दृढ़ता से वो अपनी आवाज़ उठाएगा। और जैसा कि आरोप लगता रहा है इन दोनों पार्टियों में कि मित्र विपक्ष का मामला नहीं रहेगा, जो वास्तविक विपक्ष है उसके निर्माण के लिए हम संघर्ष करें।
ठीक है, देखिए अभी मौजूदा तो विपक्ष कांग्रेस के लोग हैं, आ, इनका आरोप है कि मित्र विपक्ष, क्या कहेंगे आप?
<clears throat> मुझे लगता है कि इस आरोप पर जाने के बजाय मैं जो मौलिक समस्या है उस पर बात करूँ तो कोई कोई मित्र विपक्ष नहीं है। जो उत्तराखंड की जो मौलिक समस्याएं दो हैं, इस पर मेरे पूरे पैनलिस्ट इस बात को एक्सेप्ट करेंगे, अनुत्पादकता और अल्प उत्पादकता। पर्वतीय क्षेत्र में अंदर अनुत्पादकता है, उत्पादकता नहीं है। हम कद्दू भी इंपोर्टेड खा रहे हैं। हमारे यहाँ 50 परसेंट गाँव जो है आज भी पानी दूसरे गांव से पानी आ रहा है, उनके अपनी पानी का स्रोत खत्म हो चुका है। हम लगातार आज से नहीं, अठारह से हम इतिहास देख लीजिएगा, हम हमेशा बाहर से पे निर्भर रहे हैं अनाज के लिए। ढाकड़ जाने का था, नमक लाने का था, एक्स वाई जेड चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हम बाहर से लाते हैं। कांग्रेस पार्टी ने इस बार पूरी कोशिश करें, हम एक साल से इस प्रोसेस में लगे थे। मेरी अपनी जो भी मैंने एम फिल पी एच डी में पढ़ा है सारा उसमें निचोड़ डाल दिया, मैंने ही उसका ड्राफ्ट लिखा है कि हम उत्पादकता को बढ़ाने की बात करेंगे। तो तीन चीज़ों पर हम इसको पूरा हमारा थीसिस जो है उस जिसके ऊपर बेस है वो है उत्पादक बढ़ाने पे, उत्पादन बढ़ाने पे और उद्यमिता के विकास पे। हम उत्पादक राज्य नहीं है, हम आज तक के उपभोक्ता राज्य हैं। हम उपभोग करते थे चीज़ों का, इधर उधर से पैसे कमा के लाते थे, खरीदते थे और उससे करते थे। हम पहली बार जो है अगले पाँच साल के अंदर अगर कांग्रेस पार्टी की सरकार आती है तो यहाँ के उत्पादन को, हर चीज़ के उत्पादन को, कद्दू के उत्पादन से लेके और आईटी में जो सॉफ्टवेयर डेवलप हो रहा है उसके उत्पादन को डबल करेंगे। ये हमारा टारगेट है। इसके लिए हमने दो कई सारी प्लान बनाए, उस पर लंबी चर्चा की जा सकती है। लेकिन जो जिस पर आपका ये आज का चर्चा है पलायन को लेकर, उस पर हमने दो तीन चीज़ें और बनाई हैं। नंबर एक, हम करने जा रहे हैं कि क्लास फोर और क्लास थ्री की जितनी नौकरियां हैं, जिसमें प्राइमरी टीचर और अपर प्राइमरी टीचर हैं, इनको हम ब्लॉक कैडर बनाने जा रहे हैं। यानी कि उसी ब्लॉक का व्यक्ति उसमें नौकरी लगे, कोई भी लग सकता है उसमें नौकरी, लेकिन जिस दिन वो नौकरी लगेगा उसको पता होना चाहिए लद्दाख स्काउट की तरह, आईटीबीपी की तरह या बीएसएफ की तरह कि अब उसको बॉर्डर में ही रहना है, वो फिर वहाँ से देहरादून आने की बात नहीं करेगा। तो ये पहली पहला काम करने जा रहे हैं, क्लास थ्री, क्लास फोर, प्राइमरी और अपर प्राइमरी की नौकरियाँ। हम उसके बाद कोशिश करेंगे कि जो क्लास टू की नौकरियाँ हैं उनको हम डिस्ट्रिक्ट बना पाए ना बना पाए, वो देखना पड़ेगा कि कानून क्या इजाज़त देता है या नहीं देता है। लेकिन हमारी नेक्स्ट कोशिश ये रहेगी कि हम उसको करेंगे। हम बॉर्डर एरिया के लिए हमने एक बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्राधिकरण बनाने की बात कर रहे हैं और 200 गाँव को हम टारगेटेड इंटरवेंशन करके उत्पादकता वहाँ बढ़ाने की बात करेंगे। उत्पादकता के लक्ष्य को लेकर जब भी हम डिफरेंट एजेंसी की तरफ से, मैं गवर्नमेंट की तरफ से कभी असेसमेंट करने आता हूँ तो हम ये देखते हैं कि वो एक आंकड़े देते हैं कि राज्य के अंदर तीन हज़ार मान के चलिए कि तीन हज़ार लीटर दूध उत्पादन होगा, जब उनसे पिथौरागढ़ में पूछो कितना हुआ तो कहेंगे कि उत्तरकाशी में हुआ, उत्तरकाशी में पूछो तो कहेंगे उधम सिंह नगर में हुआ। इस बार हम पहली बार लक्ष्य आधारित ब्लॉक को लक्ष्य माना रहे हैं और लक्ष्य देंगे ब्लॉक को कि एक ब्लॉक तय करे कि आपने 300 ही लीटर उत्पादन करना है तो उतना ही बताइए और उस लक्ष्य को साल के अंत में पूरा कीजिए। तो लक्ष्य आधारित ब्लॉक को हम इस बार मान लीजिए। ब्लॉक का कंसेप्ट जो है वो 1956-57 का है, कामराज साहब का कॉन्सेप्ट है। पिछले पचास सत्तर साल से उस कॉन्सेप्ट पे कभी डिस्कशन नहीं हुआ। हम पहली बार यहाँ से एक प्रपोजल देगा कि हम ब्लॉक को रिडिजाइन करने की बात करेंगे, क्योंकि ब्लॉक को रिडिजाइन के लिए केंद्र सरकार के पास जाना पड़ेगा। रिडिजाइन डिजाइन करने की बात करेंगे और ब्लॉक को आधारित करेंगे वाटरशेड मैनेजमेंट के हिसाब से।
ठीक है, फिर आपने कहा कि रीडिजाइन किया जाएगा केंद्र में, जैसे अभी तक होता रहा है कि केंद्र सरकार नहीं कर रहा, फिर आरोप प्रत्यारोप शुरू हो जाएगा।
नहीं नहीं ब्लॉक को, ब्लॉक को नहीं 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 ब्लॉक को
मेरे दो सवाल है आपसे।
हाँ
आपने कहा उत्पादकता की बात और बाहर से कद्दू भी आ रहा है, आपने ये कहा। मेरे मैंने जो देखा, मेरा जो अपना अनुभव है कि यहाँ के अगर पीपल कोटी का राजमा है, चकराता का राजमा है, या सेब है, या झिंगोरा है, या जो आ, कई सारे उत्पाद ऐसे हैं जिनकी विदेशों में भी डिमांड है उत्तराखण्ड के नाम पे, उत्तराखण्ड के प्रोडक्ट्स इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है।
हाँ, स्थानीय उत्पाद
एक दूसरा आपने कहा कि जो लोकल है उन्हीं को रोज़गार, उन्हीं को टीचर बनाया जाएगा, उन्हीं को कर्म नौकरी दी जाएगी। एक कुछ लोगों का ये कहना है, कुछ लोगों का ये जानकारों का कहना है कि साहब जो लोकल होते हैं तो आज तारीख में जिन स्कूलों में लोकल शिक्षक है वहाँ पे वो स्कूलों में उपस्थिति कम होती है, ऐसा कहना है जानकारों का, मेरा नहीं कहना है। तो ये जो दो मुद्दे आपने बताए, इस पर क्या कहेंगे आप? जो मेरा
मैं इस बात को नहीं मानता हूँ कि लोकल आदमी काम नहीं करता है। मैं कह रहा हूँ कि हाँ।
नहीं काम करता है, लेकिन ऐसा जानकार कहते हैं कि जब पहले जब था दूर के टीचर आते थे तो उसको गांव में ही रहते थे, वहाँ पढ़ाते थे, लेकिन जब लोकल टीचर होता है तो वो कम उपस्थित दे पाता है, कम ध्यान दे पाता है, ऐसा कहना है, टीचर कहना है।
हमने नहीं नहीं हम हम ये कह रहे हैं कि हमने ये भी नहीं कहा कि लोकल को नौकरी देंगे, हम इस तरह के डिवीजन की बात भी नहीं कर रहे। हम ये कह रहे हैं कि मान के चलो मेरा ब्लॉक पोखड़ा है और पोखड़ा में कोई नौकरी निकलती है तो हम उसमें पहले तय कर देंगे ये नौकरी पोखड़ा ब्लॉक के लिए है। अगर आपने करनी है देहरादून से जाके आपने वहाँ नौकरी ज्वाइन करनी है तो आप दुनिया में फिर दोबारा नहीं बोलेंगे हमारा ट्रांसफर होना है, तो आप वहाँ रहेंगे।
ठीक है, ठीक ठीक,
तो जब वो वहाँ रहेंगे तो लोकल प्रेशर उनके ऊपर रहेगा, लोकल
निश्चित कर दें।
मतलब एक पर्टिकुलर ब्लॉक के लिए आप सिलेक्शन करेंगे ताकि वही रह सके, वो उसको ट्रांसफर दबाव न डाले।
प्रेशर सिलेक्शन करेंगे, वो ट्रांसफर नहीं हुआ क्लास थ्री क्लास फोर के लिए।
क्लास थ्री क्लास फोर,
दूसरी बात उत्पादन को लेकर, उत्पादकता को लेकर आप कह रहे हैं ना कि जब हम बात करते हैं ना, अक्सर सुनते हैं कि साहब वहाँ तो जो है कंडाली भी जो आठ सौ रुपये किलो बिक रही है, लेकिन एक्चुअली पूछे कहाँ बिक रही है तो बताओ तो सही। आप झंगोरे की बात करें, राजमा की बात करें, अभी आपके पास ऑर्डर आ जाए कि दस ट्रक चाहिए, आपको माल नहीं मिलेगा, उत्पादन है नहीं, फैक्ट है।
हाँ वो अलग विषय है, लेकिन डिमांड है,
हम हम डिमांड है, हमें गलत यूटोपिया में
डिमांड है। और ये कोरोना काल में जो ऑनलाइन मार्केटिंग, उसके एक फ़ायदा भी है उत्तराखण्ड के लोगों को कि ऑनलाइन वो दिल्ली भेज रहे हैं, जापान भेज रहे हैं। कुछ मेरी भी जानकारी में कुछ लोग हैं पढ़े लिखे लड़के हैं जो रिवर्स माइग्रेशन करके आए हैं, मतलब जापान में कुछ लोग रहते थे, कोरोना काल में लौट आए, अपने अपने गाँव को लौट आए, तो यहाँ से वो सप्लाई दे रहे हैं, ऑनलाइन सारा काम कर रहे हैं।
बिल्कुल हमें
आप क्या कहेंगे डॉक्टर साहब, जो बहुखंडी जी कहना, उस पर क्या प्रतिक्रिया आपकी?
पहले तो मैं जो आपने रिवर्स पलायन की बात की है उस पर छोटी टिप्पणी करना चाहूँगा। इन सालों में उत्तराखण्ड में रिवर्स पलायन हुआ है और इसका उदाहरण दूंगा कि कोरोना काल में बहुत सारे लोग अन्य प्रदेशों के जो मूल रूप से उत्तराखण्ड निवासी थे आए थे और उसके बाद चले भी गए, लेकिन कुछ लोग रुक गए।
उसके बाद हमारी जो सरकार की नीति थी होम स्टे बनाने की, तो साढ़े तीन हज़ार लोगों ने अपने घरों को होम स्टे में कन्वर्ट किया और हर होम स्टे के साथ कई कई लोग जुड़े हुए हैं। तो यानी कि वापस लौटना और अपने स्वरोजगार के लिए काम करना, इस दिशा में लोगों ने खुद प्रयास किया, सरकार उनको सब्सिडी दे रही है, मदद दे रही है। एक बात जो उत्पादकता की बात अभी हमारे कांग्रेस के मित्र कर रहे हैं, तो जो मैंने अभी ऑर्गेनिक खेती की बात की और शुरू में भी कहा कि ऑर्गेनिक खेती जो है वो निश्चित ऑर्गेनिक, जी हाँ, जैविक थोड़ा अलग हो जाता है और ऑर्गेनिक प्राकृतिक खेती, उस खेती में हमें कोई रासायनिक खाद की आवश्यकता ही नहीं है,
ऑर्गेनिक, जैविक खेती, ऑर्गेनिक,
आवश्यकता।
उत्पादकता उसमें बढ़ जाती है और आपके गांव के आपकी जो गाय है उसका गोबर और मूत्र तक उसे प्रयोग होता है और उत्पादकता अधिक होती है। तो जो आपने बात कही है तो उसकी बहाने का भी तरीका निकलने वाला है। और एक बात आपके ध्यान में होगा कि माननीय मोदी जी ने वैश्विक स्तर पर मोटे अनाज को एक मुद्दा बना दिया है और सन 2024 को संभवतः यूएनओ मोटे अनाज को वर्ष रूप में लेने वाला है। तो यानी कि मोटे अनाज की अगर बात आगे बढ़ती है तो सीधा सीधा फायदा किसको होगा उसमें? उत्तराखण्ड को भी होगा। तो भारतीय जनता पार्टी का जो विज़न है वो अपने आप में बहुत स्पष्ट है। हम एक कॉमन कॉमन मैन की चिंता कर रहे हैं, किसान की चिंता कर रहे हैं, मजदूर की चिंता कर रहे हैं। और कोरोना काल में आपने देखा फ्री वैक्सीनेशन, उसके बाद 80 करोड़ लोगों पूरे देश के अंदर राशन देना आदि आदि हमने कार्य किए हैं, कई काम।
कई सारे काम किए। रिवर्स माइग्रेशन तो बहुखंडी जी को बोला जाता है कि ये भी दिल्ली से लौट के आए कोरोना काल में, यहीं पर ये अपने को स्थापित कर रहे हैं।
नहीं दो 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 सर डॉक्टर साहब, बी जे पी दो चीज़ों में कंफ्यूजन है। मैंने कहा कि आठ से नौ परसेंट हमारे पास लैंड है, अगर उस लैंड के अंदर आप सोलर लगा दोगे तो ऑर्गेनिक कहाँ पे करोगे? जब तक आप फॉरेस्ट के कानूनों को नहीं बदलोगे, जब तक जमीनों को आवंटन नहीं करोगे, वन पंचायत आपने कब्जा कर ली, वन पंचायतों को 1931 का कानून है, 20 साल के उत्तराखण्ड के लोगों ने लड़के वन पंचायत बनवाई थी, अंग्रेजों से लड़के, आपके ने उसके ऊपर फॉरेस्ट अफसर बिठा दिया।
चलिए, इस पर आप लोगों को मतभेद है क्योंकि मेरे पास समय की सीमा है और आप लोगों ने इतनी उदारता से मुद्दों को रखा, इतनी कई सारे मुद्दों पर चर्चा हुई, आप लोग इस कार्यक्रम में, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन एक संदेश जाते जाते मैं देना चाहूँगा कि लोकतंत्र का महापर्व है चौदह फरवरी, आप वोट देने अवश्य जाएं, लेकिन कोरोना का संक्रमण भी बढ़ रहा है, इसमें हमारे कई सारे साथी भी संक्रमण कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। तो मैं सबसे आग्रह करूंगा कि आप मास्क ज़रूर लगाएं, दूरी मेंटेन करें और समय समय हाथ धोते रहें साबुन से। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।